Hi welcome to my channel. चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स सॉल्व करते हैं और क्वेश्चन नंबर सिक्स कुछ इस तरीके से दिया हुआ है जो मैंने लिखा है और यहाँ सॉल्व करते हैं। तो इज इक्वल टू, देखिए यहाँ पर क्वेश्चन को जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे सॉल्व करते जाएंगे और ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है, बस हमें रूल्स लगाने हैं। देखिए यहाँ पे पहली बार लिखा है four by three to the power minus one. यदि exponent माइनस वन होगा मतलब निगेटिव होगा तो पहले उसको हम पॉजिटिव करेंगे, यही हमारा मेथड है। तो पॉजिटिव करेंगे, पॉजिटिव करने के लिए क्या करना होता है कि जो बेस होता है उसका हम रेसिप्रोकल ले लेते हैं। मीन्स फोर बाई थ्री है तो फोर बाई थ्री का रेसिप्रोकल हो जाएगा three by four to the power हो जाएगा वन, अब पॉजिटिव हो गया वन हो जाएगा, माइनस, अब यहाँ भी रेसिप्रोकल ले लेंगे तो यहाँ पे भी निगेटिव है माइनस वन है तो वन बाई फोर का रेसिप्रोकल हो जाएगा four upon one to the power one हो जाएगा। ओके, और यहाँ पर जो निगेटिव पावर है उसको निगेटिव पावर रहने दीजिए, यहाँ पे अभी कुछ नहीं कर पाएंगे, पहले अंदर का ब्रैकेट का सॉल्व कर लेंगे, उसके बाद से ही बाहर वाले जो निगेटिव है उसको हम पॉजिटिव कर पाएंगे। ओके, तो मतलब यहाँ पे मैंने क्या रूल लगाया, केवल ये वाला रूल लगाया, ध्यान दीजिएगा, a by b to the power यदि होता है माइनस एम, ओके, ये जो है one of the laws of exponents है और ये कहता है कि हम इसका रेसिप्रोकल ले लेते हैं, केवल बी बाई ए कर देंगे तो ये जो एम निगेटिव में दिया हुआ है ये पॉजिटिव में हो जाएगा। ओके, अब आगे बढ़ते हैं, इसमें सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर ये हो जाएगा थ्री बाई फोर, क्योंकि थ्री बाई फोर का पावर वन मतलब कुछ नहीं, थ्री बाई फोर ही रहेगा, माइनस मतलब एक ही बार मल्टीप्लाई करना है, मतलब कि थ्री बाई फोर ही रहेगा, minus four to the power one का मतलब कि फोर ही रहेगा। ओके, और इसका होल पावर माइनस वन अभी रखे रहेंगे। अब इसका लेंगे एलसीएम और सॉल्व करेंगे, तो हम ले लेते हैं यहाँ पर एलसीएम, तो फोर और वन का जो एलसीएम होगा वो फोर ही होगा, फोर से डिवाइड करेंगे फोर में वन आएगा, वन से मल्टीप्लाई करेंगे थ्री आएगा। देखिए हम केवल सॉल्व कर रहे हैं, ओके, जैसे हम लोग सब्ट्रैक्शन करते हैं, और वन से डिवाइड करूँगा फोर में तो क्या आएगा, फोर ही आएगा, फोर ही आएगा, फोर से मल्टीप्लाई करूँगा फोर में तो सिक्सटीन आ जाएगा, तो माइनस सिक्सटीन हो जाएगा और whole to the power minus one हो जाएगा। ओके, अब बताइए थ्री में से यदि मैं सिक्सटीन को माइनस करूं तो कितना आएगा, माइनस थर्टीन आएगा, माइनस थर्टीन अपान फोर आएगा और उसका होल टू दी पावर जो माइनस वन है वो तो रखेंगे ही। अब यहाँ पर देखिए, अब जो निगेटिव पावर है अब उसको हम पॉजिटिव हैं, तो अब इसे पॉजिटिव करने के लिए हमें जो बेस में जो है, बेस में क्या है, माइनस थर्टीन अपान फोर है, इसको हम रेसिप्रोकल ले लेंगे, तो ये हो जाएगा फोर अपान माइनस थर्टीन और फोर अपान माइनस थर्टीन का पावर हो जाएगा वन।
कर सकते।
पॉजिटिव में हो जाएगा। तो अब यही आंसर है, लेकिन ये अभी आंसर नहीं है, अभी इसको हम थोड़ा लिख देंगे फोर अपन माइनस थर्टीन। अब हमारा बेस में सॉरी डिनोमिनेटर में हमारा नेगेटिव आ गया है तो हम इसको न्यूमरेटर में कर लेंगे, मतलब कि माइनस वन से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर लेंगे तो हमारा हो जाएगा माइनस फोर। हमेशा याद रहे आपको निगेटिव जो है न्यूमरेटर में ही रखना चाहिए, ये मतलब एक कन्वेंशन है, मतलब कन्वेंशन मतलब कि ये सब कहा जाता है, ऐसे ही करना चाहिए। ओके, तो ये आपका आंसर हो गया। Thank you so much for watching. देखते रहिए, मेहनत करते रहिए।